धर्मनगरी हरिद्वार में देश विदेश के श्रद्धालुओं ने आस्था और श्रद्धा के साथ ganga dusshera मनाया। गंगा स्नान के लिए हरिद्वार में हरकी पैड़ी पर श्रद्धालुओं का सैलाब उमड़ पड़ा। इस दौरान श्रद्धालुओं ने गंगा में आस्था की डुबकी लगाकर पुण्य अर्जित किया। गंगा घाटों पर चारों ओर बम बम भोले, जय मां गंगे के जयकारों की गूंज सुनाई दी। गंगा मैया के जलाभिषेक, दुग्धाभिषेक के साथ ही श्रद्धालुओं ने मंदिर के दर्शन किए और दान पुण्य किया।
आज गंगा माँ का अवतरित हुआ था धरती के ऊपर, उसी काम को, उसी मान्यता को मानते हुए आज हम यहाँ पर आए हैं और तकरीबन पूर्णमासी अमावस्या को आते भी हैं गंगा माँ की पूजा करने के लिए। इसका बहुत भारी महत्व है। आज दशहरा के दिन, 10वीं वाले दिन, उसी मान्यता को मानते हुए हम गंगा स्नान करने के लिए आए हैं।
हरियाणा में और क्या india में इसका महत्व है। ganga dusshera ये बहुत पुरखों से चलता आ रहा है। श्री जो श्रेष्ठ है, जो पृथ्वी के रचयिता हैं शिव शंकर महाराज जी, उनके कर कमलों द्वारा इसका जो है स्थापना हुई थी बहुत सदियों पहले। और इसको नहाने के बाद में, स्नान करने के बाद में वो महसूस हुआ जो कहीं भी किसी भी चीज़ में आनंद नहीं आता। गंगा जी में स्नान करने के बाद सब थकावट और सब बीमारी और सब जो है सांसारिक मोह भंग दूर हो जाता है।
ganga dusshera के पर्व पर सुरक्षा और यातायात व्यवस्था के मद्देनजर अतिरिक्त पुलिस बल तैनात किया गया है। हरिद्वार को 16 जोन, 37 सेक्टर के अलावा मेला क्षेत्र के 4 सुपर जोन भी बनाए गए हैं। डॉग स्क्वाड और बम निरोधक दस्ता भी तैनात किया गया है। गंगा घाटों पर जल पुलिस के गोताखोर भी मुस्तैद दिखे।
जो पावन पर्व चल रहा है, इसमें कल रात्रि से ही करीब 3 बजे से लोगों ने स्नान करना शुरू कर दिया था, जो अभी भी निरंतर जारी है। और जो अंदाज़ अभी हमारा जो फिगर का जो एस्टिमेशन है वो 15 लाख के प्लस में क्रॉस कर चुका है, क्योंकि प्रातः में ही 6 से 8 के बीच में ही लाखों लोग ने डुबकी भी लगाई। अचानक से जितनी बसें आई, हमारी ट्रेन आई है, तो उसके कारण बहुत सारे तीर्थार्थी भी आए हैं, जो आगे चारधाम में भी बहुत लोग को जाना है। तो अभी लगता है मुझे कि स्नान चलता रहेगा। जिस हिसाब से आप देख रहे हैं कि अभी भी घाटों में भीड़ है, आगे तक है, तो लगता है कि स्नान अभी देर शाम तक भी इसी तरह चलता रहेगा।
बता दें कि हर साल ज्येष्ठ माह में शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि को मां गंगा की पूजा अर्चना की जाती है। इस तिथि को ganga dusshera को गंगा अवतरण भी कहा जाता है। ऐसी मान्यता है कि इस दिन गंगा स्नान करने से सारे पाप धुल जाते हैं। इसी दिन मां गंगा का पृथ्वी पर अवतरण हुआ था। भागीरथ अपने पूर्वजों की आत्मा का उद्धार करने के लिए गंगा को पृथ्वी पर लेकर आए थे। इसी कारण गंगा को भागीरथी भी कहा जाता है। हिंदू धर्म में गंगा को मां का दर्जा दिया गया है।
आज जो ganga dusshera है, इस गंगा दशहरे पे माँ गंगा का धरती पे अवतरण हुआ था। जब भगवान शिव की जटाओं में उतरने के बाद धरती पर पहली बार गंगा अवतरित हुई, वो आज ही का दिन था। और गंगा दशहरे का विशेष महत्व इसलिए भी पड़ जाता है कि 10 प्रकार के जो व्यक्ति को लगे हुए दोष होते हैं, आज माँ गंगा में स्नान करके या गंगा माँ का ध्यान करके घर पे भी स्नान करके व्यक्ति जो 10 प्रकार के दोष और पाप हैं उनसे मुक्ति पा लेता है। इसीलिए इसका नाम ganga dusshera है। आज का दिन वो है, स्वयं सिद्ध मुहूर्त होता है कि किसी भी प्रकार का आपको मुहूर्त हो या ना हो, अपने को शुभ काम करना हो, आज के दिन आप वो आंख बंद करके कर सकते हैं, आपके कार्य सिद्ध होते हैं। ganga dusshera का विशेष महत्व इससे भी बढ़ जाता है, स्नान करने के पश्चात जो सौभाग्य कांक्षिणी स्त्री हैं, सौभाग्य की कामना रखने वाली स्त्री हैं, वो ब्राह्मण के परिवार को जाकर सौभाग्य के चिन्ह दे आए, वस्त्र आदि, उनको आभूषण और फल मिठाई आदि दे के आए, तो उनके घर में सदैव सौभाग्य की कामना बनी रहती है। स्नान के पश्चात इस कार्य को करना चाहिए।
गंगा जल बहुत ही पवित्र और पूजनीय माना जाता है। किसी भी शुभ कार्य और पूजा अनुष्ठान में गंगा जल का प्रयोग जरूर किया जाता है। गंगा भवतारिणी है, इसलिए हिंदू धर्म में ganga dusshera का विशेष महत्व माना जाता है और यही कारण है कि इस दिन गंगा घाट पर श्रद्धालुओं की भारी भीड़ देखने को मिलती है। ऐसे ही देश दुनिया की खबरों के लिए जुड़े रहिए संवाद365 के साथ।